हर्याना की तरफ जहां सियम नायाप सिंग सेनी आ रहे हैं और क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए कि आप सब लोग एक विक्ति नहीं बैठा है यहां पर आपके पीछे एक बड़ी सक्ति है हमारे समाज की सक्ति है हमारी धार्मिक सस्थाओं की सक्ति है हमारे जो परबुद्जन है उन लोगों की सक्ति है जो गव सालाओं को निरंत और आगे बढ़ाने का और उनकी कोई समस्याएं हो उनका तत्परता से समधान करने का जो आगे आकर के हाथ बढ़ाते हैं आपके पीछे वो सक्ति भी है मैं उनको भी परणाम करता हूँ और उनका भी दिल से धन्यवाद करता हूँ जो सली हर्याणा परदेश के अंदर विभिन स्थानों के उपर जो हमारी गव सालाएं हैं उनको निरंतर आगे बढ़ाने के लिए सहयोग करते रहते हैं मुझे आज बड़ी परसंता हो रही है कि आज मैं गो भगतों के बीच में आकर मैं परसंता महसूस कर रहा हूँ आपको गो स्रेवा से जुड़े सभी महान वहाओ का मैं दिल से बहुत बहुत हारदिक स्वागत करता हूँ मुझे ये खुसी है कि आज मंच पर जिनकी अगवाई में आज हम यहाँ एक अत्तर हुए है स्वामी ज्यान अनंजी महराज आप अपनी मदुर्वानी से गीता और सिरिमत भगवत कथा करके मानव को अचार विचार और वहवार के बारे में सीख देने का निरंतर कार्य कर रहे हैं मुझे ये भी खुसी है आज आप लोगों के बीच में बात को शेर करते हुए क्यादनिया ज्यान अनंजी महराज जेनकी प्रेवना से मारिशस, ब्रिटेन, कनड़ा, आस्ट्रेलिया और सिरी लंका में अंतर राश्ट्रिया गीता महसव का भव्य आयोजन वो हुए हैं ये हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है कुर्क्षेत्र में हर साल आयोजी तो होने वाले अंतर राश्ट्रिया गीता महसव में आपकी सत्रिय भागिदारी और मार्वर्षन हम सब को मिलता है आपके मार्वर्षन में संस्थाएं, राशन वित्रण, पोलियो, ओप्रेशन, शीवर, गोशालाएं, पार्षालाएं, चेकिसाल्या, जैसे परकल्ब आपकी देखरेख में आगे बढ़ रहे हैं आप देश विदेश में भारतिय मुल्यों और संस्कारों का परचार परसार गती से सरल तरीके से आप कर रहे हैं आपके साथ साथ यहां उपस्तित मैं सभी गोवगतों का दिल से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं आप सब का स्वागत करता हूं मुझे यह खुशी है कि हमारे देश और समाज में गाए आधी काम से ही उजनिया है